हमारा समाज तीन वर्गों में बटा हुआ है जी हां स्त्री समाज, पुरुष और किन्नर समाज किन्नर समाज के बारे में लोग आज भी ज्यादा बात करने से हिचकते हैं जी हां आज भी किन्नरो को लेकर कई ऐसी बाते हैं जो की रहस्यमई है जो की लोगों से छुपी है किन्नरो का समाज के द्वारा तिरसकार किया जाता है किन्नरो को तो हम सब ने देखा है आपको ये भी बता दे कि हम लोगों से पूरी तरह से उनके रहने का तारीका, उनके जीता तारीका बिलकुल अलग होता है और समाज में ने थर्ड जेंडर का दर्जा दिया गया है इनका एक अलग ही समाज होता है और ये लोग उसी समाज में रहते हैं जैसे हर समाज के अपने अलग-अलग रितिरे हैं, ठीक, उसी प्रकार से किनर समाज के भी अपने कुछ रितिरेवास है, दिलेकर मृत्युततर, इनके जीवन में अलग-अलग नियमों का पालन किया जात, कभी आपने किसी किन्नर की शवयात्रा देखी है नहीं देखी होगी ऐसा इसलिए है क्योंकि किन्नरों की शवयात्रा जो है उसके पीछे कई राज छुपे हुए हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि किन्नरों की शवयात्रा के पीछे क्या राज है कि चब किन्नरों की मृत्यों होती है तब इनके शव को सभी से छुपा कर जिहाँ जादा तर शव यात्रा रात के समय निकाली जाती है वहीं किन्नरों की शव यात्रा को रात से निकालते हैं रात में किन्नरों की शव्यात्रा निगालने के पीछे कारण ये है कि कोई इंसान इनकी शव्यात्रा को ना देख सके। ऐसी माननेता है कि इस शव्यात्रा में इनकी समुदाय के अलावा दूसरे समुदाय के किन्नर भी मौजूद नहीं हो सकते। इतनी ज्यादा गुप्त तरीके से किन्नरों की शव्यात्रा निकाली जाती है। किन्नर समाज की सबसे वड़ी विशेष्टा तो ये है कि आम लोगों की तरह किसी के मृत्यू पर ये लोग रोते नहीं है। कि नर्समाज में किसी की मृत्यू होती है तब ये मातम बिलकुल नहीं मनाते क्योंकि इनका रिवास है कि मृत्यू से उन्हें नर्क वाले जीवन से छुटकारा मिलता है और अगले जनम में इन्हें किसी अच्छी प्रजाती में जनम मिलता है अगले जनम में उसे भगवान अच्छी जिंदगी दे इसलिए ये लोग जो है दुख ही नहीं होते किसी अपने के चले जाने से लेकिन मृत्यू पर खुशियां ही मनाई जाती है ये लोग जब किन्नर की मृत्यू होती है तो खुशी में पैसो का दान करते हैं किन्नरों के समाज में किसी की मृत्यू पर सबसे अजीव रिवाद जो है वो ये है कि लोग शव को अंतम संसकार से पहले जूते चपलों से पूटते हैं कहा जाता है किस से उस जन में किये गए सारे पापों का प्राइश्चित हो जाता है फैसे तो किन्नर हिंदु धर्म को मानते हैं लेकिन ये लोग शव को चलाते नहीं बलकी दफनाते हैं तो ये था किन्नर की शव्यात्रा से जुड़े कई राज आशा है आज की जानकार्या आपको पेहत पसंद आई होगी साथ ही किन्नरों का समाज हमेशा ही रहिस्य मही रहा है हम लोगों के लिए वहीं आपको ये भी बता दें कि आज भी किन्नरों से जुड़ी किसी बात को लेकर हमारा समाज इस बारे में बात नहीं करना चाहता है किन्नरों को हमेशा वही दर्जा देना चाहिए जो एक स्त्री और पुरुष को दिया जाता है कभी भी किन्नरों का तरसकार नहीं करना चाहिए जी हाँ, आपकी अधिक जानकारी के लिए बता दें कि किन्नरों की बद्वा कभी नहीं लेनी चाहिए ऐसी मालनता बर्सों से चली आ रही है मेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छोल से आधिक रिपोर्ट